अपना विश्वसनीय न्यूज़ चैनल राष्ट्रीय नवाचार।
देवास जिला अस्पताल के चिकित्सक स्टाफ ने ट्रिपल बच्चों की कराई डिलीवरी, मां और बच्चे सभी स्वस्थ। जिला अस्पताल देवास के चिकित्सक स्टाफ ने ट्रिपल बच्चों की सीजर से डिलीवरी कराई। 8 सितंबर को गणेशपुरी देवास निवासी श्रीमती शीतल पति आकाश उम्र 29 वर्ष अपनी दूसरी डिलीवरी के लिए जिला अस्पताल पहुंची। जिला अस्पताल में स्टाफ द्वारा जांच में पाया गया पेट में तीन बच्चे हैं। स्त्री रोग विशेषज्ञ डॉक्टर साधना वर्मा द्वारा सीजर प्लान कर और टीम में anaesthesiologist doctor Neeta Pandit, nursing अधिकारी श्रीमती सपना मीणा के साथ सफलतापूर्वक दो बालक और एक बालिका की सीजर से डिलीवरी कराई गई। मां और बच्चे सभी स्वस्थ है। पहले नवजात लड़के का वजन करीब एक किलो आठ सौ ग्राम, दूसरे नवजात लड़का का वजन करीब एक किलो नौ सौ ग्राम तथा तीसरे नवजात लड़की का वजन करीब एक किलो सात सौ ग्राम है। सभी पूर्ण स्वस्थ है। इनको दोनों नवजात को मां के साथ और एक नवजात ऑब्जर्वेशन में एसएनसीयू में रखा गया है। एसएनसीयू चिकित्सक शिशु रोग विशेषज्ञ doctor Bhushan, SNCU sister Anjali Vidya द्वारा बच्चों की स्वास्थ्य जांच की गई। Civil surgeon doctor MP Sharma ने बताया कि जिला अस्पताल देवास में शहरी एवं ग्रामीण क्षेत्र से गर्भवती महिलाएं प्रसव के लिए आती हैं। जिला अस्पताल में वर्तमान में सभी सुविधाएं उपलब्ध है। आधुनिक ओटी, मॉड्यूलर ओटी में सफलतम तरीके से ट्रेंड चिकित्सकीय स्टाफ द्वारा सफल प्रसव कराए जा रहे हैं। अस्पताल में प्रतिदिन 30 से 35 गर्भवती महिलाओं का प्रसव होता है, जिसमें सामान्य एवं ऑपरेशन के माध्यम से प्रसव किए जा रहे हैं।